दोस्तों, आप सभी का स्वागत है tech generator youtube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि आप whatsapp में last seen को कैसे hide कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप में से कोई इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहा है तो ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में देखे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। तो सबसे पहले आपको whatsapp को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है और सेटिंग पर आ जाना है। जैसे आप सेटिंग पर आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको जो है अकाउंट वाले ऑप्शन में चले जाना है। जैसे आप अकाउंट वाले ऑप्शन में आ जाते हैं तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा। दोस्तों आप अपने last seen को क्यों hide करना चाहते हैं? आप किससे बचना चाहते हैं? अपने रिलेटिव से, फैमिली मेम्बर से, अपने फ्रेंड से या ट्यूशन टीचर से, जिससे भी आप बचना चाहते हो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अब यहाँ पे आपको प्राइवेसी वाले ऑप्शन में आ जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे last seen के तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। दोस्तों आप अभी वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा क्योंकि इनको ऑन करने का भी एक डिसएडवांटेज है। अगर आप इस फीचर को यूज़ करेंगे तो उसका एक डिसएडवांटेज है जो कि मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप यहाँ नोबडी को सिलेक्ट करेंगे तो कोई भी नहीं देख पाएगा कि आप कब लास्ट टाइम ऑनलाइन थे। माई कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करेंगे तो सिर्फ आपके कॉन्टैक्ट वाले देख पाएंगे कि आप लास्ट टाइम कब ऑनलाइन थे। और एवरीवन तो डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट रहता है जिससे सबको पता चल जाता है कि आप कब ऑनलाइन थे। तो यहाँ पे आप नोबडी पे सिलेक्ट कर देंगे तो कोई भी नहीं देख पाएगा और आप एक तरह से अपने last seen को hide कर लेंगे। मगर दोस्तों इसमें एक जो फीचर वो कम है कि अगर आप किसी एक ही बंदे से अपने आप को hide करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या होगा, अगर उनका नंबर आपके फ़ोन में सेव है जिससे भी आप, आप अपने आप को hide करना चाहते हैं तो उनके नंबर को आप डिलीट कर दें और डिलीट करने के बाद उस नंबर को आप कहीं और लिख के रख लीजिएगा और यहाँ माई कॉन्टैक्ट पे सिलेक्ट कर दें। तो इससे क्या होगा, सिर्फ उन्हीं लोगों को दिखेगा जिनका आपका फ़ोन में कॉन्टैक्ट सेव है और जिनका नहीं है उनमें वो बंदा भी जो एक्सक्लूड हो जाएगा जिससे आप hide करना चाहते हैं अपने आप को। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। मे बी फ्यूचर में जो है whatsapp हमारे लिए जो फीचर में इंप्रूवमेंट करेगा और हमारे लिए इंडिविजुअल वाला फीचर ला देगा। तो अब मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि इसका डिसएडवांटेज क्या है। दोस्तों इसका डिसएडवांटेज ये है कि अगर आप यहाँ पे नोबडी सिलेक्ट करते हैं तो आपका last seen कोई देख तो पाएगा नहीं, मगर आप भी किसी का last seen जो है देख नहीं पाएंगे। तो दोस्तों यही एक डिसएडवांटेज है इस फीचर का जो मुझे लगा कि आपको बताना ज़रूरी है। दोस्तों आप ए, एक चीज़ नोटिस करी होगी कि जो मेरा whatsapp है वो नॉर्मल whatsapp से थोड़ा अलग है, हट के ब्लैक ब्लैक सा है। तो दोस्तों मैंने अपने whatsapp में जो डार्क मोड को इनेबल कर रखा है और whatsapp में डार्क मोड का फीचर आ गया है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं whatsapp में डार्क मोड को कैसे इनेबल करना है तो इस वीडियो में मैंने पहले से ही बता रखा है और इस वीडियो का लिंक आपको यूट्यूब कार्ड और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह मिल जाएगा। तो आप वहाँ से इसे देख के सीख सकते हैं अपने whatsapp में डार्क मोड को इनेबल करना। और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि आप last seen को क्यों hide कर रहे हैं, किससे बचने के लिए hide कर रहे हैं, अपने रिलेटिव से, फैमिली मेम्बर से, दोस्त से या फिर ट्यूशन टीचर से। हम आप सभी के कमेंट देखेंगे, पढ़ेंगे और उनका रिप्लाई जरूर देंगे। तो वीडियो पसंद आई तो जरूर से लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखते रहने के लिए।